Assalamualaikum dear students, कैते हैं आप उमीद है आप खेरियस से होंगे आज बेमिसाल चैनल की तरफ से हम आपके लिए दुबारा 3-digit number के deciding order लेकर आए हैं Students, उमीद है कि आपको पहले 2-digit और 1-digit का जो order था वो अच्छी तरह से समझ आ गया होगा आज हम प्यारे बच्चों के लिए 3-digit number का deciding order लेकर आए हैं तो आपने परिशानी होना आपकी परिशानी बेमिसाल चैनल में खटन करती है चलें हम वीडियो शुब करते हैं और आप में आप अच्छी तरह से सीथना है 3-digit number का deciding कैसे होती हैं यह हमारे कार्ड्स हैं ठीक है यह हमारे पास चार कार्ड्स हैं इसमें आपने descending order बताना है चलें अब आप मुझे बताएं मैंने आपको यह review दे रहती हूं कि descending order जो होता है वो बड़े से छोटे की तरह जाना होता है तो आपको मैंने पहले भी बताया था कि आपने left को देखना है आज भी हम यही करेंगे आज भी हम left session करेंगे तो हमने इसके left को देखना है ठीक है तो students यह है 878 इसका left में 8 है इसके left में 7 है इस card के left में 5 है और इस card के left में 9 है तो आप बताएगे मुझे कि 8 बड़ा है 7 बड़ा है 5 या 9 सबसे बड़ा है जी तो 9 सबसे बड़ा है इसका मतलब है हमने 900 को उठाना है और हमने इसको start में लगा देना है ठीक है अब हमने जो है आपको अब आपने student हमें बताना है कि 9 से छोटा digit हमारे पास कौन सा है जी देखी तरब से देखते है 7 9 से छोटा 7 है 5 है या 8 है जी अब student बताएगे yes 8 इसका मतलब है आपने 8 पूठाना है और 9 के after लगा देना है इसका अब हमारे पास यह देखी दो गार्ड बते है अब आपने students बताना है कि आप बताएगे मुझे कि इसमें से कौन सा 8 से जो है वो छोटा है 8 से 5 छोटा है या 7 छोटा है इसका मतलब है 8 से हमारे पास 7 छोटा है जी हम इसको इना कार देंगे जी और ये तो हमारे बस लास कार्ड था लेगी जिसका भी आपने लेट से देखना है तो 5 छोटा है आप से देखना है और बड़े से हमें चोटे पे जाना है तो ये हमारी डिसेंडिकी ग्रापल थी फीड डिजेट नंबर की डिसेंडिक आउर्डर के स्टूडेंट्स लोग आप फैरियसर है स्टेय हूम स्टेय लाइफ अल्ला अपीस वीडियो पसंदा है तो इसको शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर दिया जए और कोई भी बश्किल हो तो हमें कोमेंट में पूछा करें अल्ला हाफीस